किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए नॉलेज के साथ साथ एक प्रॉपर अप्रोच, प्रॉपर स्ट्रेटेजी बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि किस तरीके से एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी और प्रॉपर अप्रोच के साथ bihar Judiciary और Bihar APO दोनों एग्जामिनेशंस को हम क्लियर कर पाएंगे। पहले तो हमें सिलेबस को समझना पड़ेगा। आपके सामने जब सिलेबस आ गया, आपने देख लिया कि ये ये सब्जेक्ट्स हैं हमारे सिलेबस में, तो आपको समझना पड़ेगा कि ये सिलेबस है तो अब सिलेबस मिलने के बाद भी जो कैसे पता चलेगा कि किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में कौन से प्रोविजंस, कौन से सेक्शंस इंपॉर्टेंट है, वो कहां से पता चलेगा? वो पता चलेगा हमारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से। तो सिलेबस के साथ साथ हमारे पास प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी होने चाहिए। एक बार आपके पास सिलेबस हो गया, एक बार आपके पास क्वेश्चन पेपर आ गया, अब क्या करेंगे आप? आपने मान लो कि सीआरपीसी उठाया, सीआरपीसी के सेक्शन 154 को पढ़ना स्टार्ट किया, 154 के सारे प्रोविजंस पढ़ लिए, सारे इंग्रेडिएंट्स पढ़ लिए। उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को उठाइए, पीटी के 154 पे पूछे गए सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट करिए। देखिए किस तरीके से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। एक बार आपने पीटी के क्वेश्चन सॉल्व कर दिए, उसके बाद मेंस का क्वेश्चन बैंक जो है वो उठाइए, उसमें से 154 के ऊपर जितने भी क्वेश्चंस है ना उनको लिखना शुरू करिए, क्योंकि ये एक कंप्लीट स्ट्रेटेजी होनी चाहिए आपकी। ऐसा नहीं है कि आपने सिर्फ पीटी के क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू कर दिया और मेंस में लिखना, लिखने वाली प्रैक्टिस करी नहीं, पीटी तो क्लियर हो गया लेकिन मेंस में फिर प्रॉब्लम आने लगी। तो आपकी जो स्ट्रेटेजी होनी चाहिए ना वो कंप्लीट स्ट्रेटेजी होनी। अब बात आती है कि किस तरीके से मैं आपकी मदद करने वाला हूं, किस तरीके से हम मिलके इस एग्जाम को क्लियर कर पाएंगे। देखिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले तो सिलेबस में जो प्रोविजंस हैं, मान लीजिए कोई सब्जेक्ट है, मान लीजिए मैं आईपीसी की बात कर लेता हूं, आईपीसी में मान लीजिए जनरल एक्सेप्शंस हैं, जनरल एक्सेप्शन के प्रोविजंस को मैं क्या करूंगा, वीडियो के साथ डिस्कस करूंगा। एक बार हमने सारे प्रोविजंस को डिस्कस कर लिए, उसके बाद उसके ऊपर जो क्वेश्चंस जितने भी पूछे गए हैं आज तक, उनको मैं वीडियो के माध्यम से आपके सामने लेकर आऊंगा। ठीक है, एक Test Series की तरह तरीके से हम उसको डिस्कस करेंगे। उसके बाद मेंस के जो क्वेश्चंस हैं उसके ऊपर, उसको मैं मतलब एक या दो दिन के बीच गैप में आपके सामने लेकर आऊंगा और आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इनके आंसर्स को लिख के सबमिट करिए। अगर आप ये स्ट्रेटेजी फॉलो कर लेते हैं ना तो believe me, nobody can stop you from clearing this exam. कोई आपको रोक ही नहीं सकता है इस एग्जाम को क्लियर करने से। कर लीजिए इस चैनल को, रेगुलर अपडेट मिलेगा, डेली बेसिस पे आपको अपडेट मिलेगा, राइट। मैंने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो सीआरपीसी के बना रखे हैं, आप उनको जाके विजिट करिए और मैं और सारे प्रोविजंस पे वीडियोस बनाता रहूंगा, उसके साथ साथ क्वेश्चन को डिस्कस करता, करता रहूंगा। आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, ठीक है। देखिए किस तरीके से हम मिलके इस एग्जाम को क्लियर कर पाएंगे, ठीक है। Thank you so much, have a nice day.